Snake plant एक काफ़ी पॉपुलर इंडोर plant है। काफ़ी लोग इसको अपने घरों में ग्रो करते हैं, घरों में रखते हैं, क्योंकि ये इंडोर एयर प्यूरिफाइंग plant है और आजकल आप लोग जानते हैं कि शहरों में कितना ज़्यादा पॉल्यूशन है, तो घरों में ऐसे प्लांट्स की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा हो गई है, क्योंकि लोग अपने घरों की जो एयर है, घरों के अंदर की जो एयर है वो थोड़ी साफ रखना पसंद करते हैं। तो आजकल Snake plant की काफ़ी पॉपुलैरिटी बढ़ चुकी है, तो इसलिए पॉपुलैरिटी बढ़ चुकी है तो काफ़ी लोग इसको लगाना शुरू कर चुके हैं और काफ़ी लोग जानना चाहते हैं कि इसकी क्या बेसिक care tips होती हैं जो वो इन इस plant पे फॉलो फॉलो करें और ताकि इनका plant काफ़ी अच्छी तरीके से और हेल्दी तरीके से ग्रो करता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोग का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। आज इस plant की बेसिक care tips के बारे में आपको बताऊंगा, ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपको इसको फॉलो करनी है इस पौधे पे और आपका पौधा बिल्कुल काफ़ी लंबे टाइम तक बहुत अच्छी तरीके से हेल्दी तरीके से ग्रोथ करता रहेगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स कि इसको मैंने कैसे ग्रो किया है। इसको मैं वैसे तो नर्सरी से लेके आया था, लेकिन इसके साथ ये मदर plant है। इस मदर plant से काफ़ी कटिंग्स लेके मैंने और बहुत सारे Snake plant छोटे छोटे बना रखे हैं जो मैंने बाहर गार्डन में भी लगा रखे हैं और बाकी कमरों में भी लगा रखे हैं। तो बहुत ही आसानी से मल्टीप्लाई हो जाता है ये plant. आपने कुछ नहीं करना, इसकी प्रोपगेशन सिंपली बस इसका एक पत्ता यहाँ से काटिए और उसको पानी में डुबा दीजिए और उसकी रूट डेवलपमेंट वहीं से शुरू हो जाती है। प्रोपगेशन बहुत आसान है इसकी। मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा Snake plant की प्रोपगेशन के बारे में। हालांकि अगर आपको प्रोपगेट नहीं करना तो नर्सरीज में बहुत आसानी से मिल जाता है। आ, मुझे थोड़ा सा एक्सपेंसिव मिला, ये थोड़ा सा पौधा एक्सपेंसिव मिलता है नर्सरी में। आ, मैं दिल्ली में रहता हूँ तो मुझे ये तकरीबन एक सौ दस रुपये का मिला और ये तो काफ़ी अभी बड़ा हो गया, छोटा पौधा मिला था मुझे। तो एक सौ दस रुपये का छोटा पौधा लाके ये मैंने आठ इंच के मिट्टी के गमले में अपनी जो मिट्टी तैयार करके इसको लगा दिया था। अब मिट्टी की बात आती है तो पॉटिंग मिक्स की बात मैं आपको बताता हूँ कि इसको किस तरीके की पॉटिंग मिक्स की ज़रूरत है। बहुत ही हार्डी plant है, ऐसा कोई स्पेसिफिक पॉटिंग मिक्स इसमें नहीं चाहिए, लेकिन क्योंकि एक लीफी ग्रोथ वाला plant है तो इसमें एक बेसिक सा पॉटिंग मिक्स है। आप साठ परसेंट कोई भी गार्डन सॉइल ले लीजिए, बालू मिट्टी ले लीजिए, नर्सरी से मिट्टी ले आइए, या नॉर्मल घर के बाहर जो पार्क है उनकी वो मिट्टी ले लीजिए और इसमें चालीस परसेंट आप उसमें खाद मिला दीजिए। अच्छे से इसको पूरे मिट्टी और खाद को मिक्स करके इस अपने मनचाहे गमले में आप इस plant को लगा लीजिए। बहुत ज़्यादा चीज़ें पॉटिंग मिक्स में मिलाने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बेकार से बेकार क्वालिटी की जो सॉइल होती है उसमें भी ये plant बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ कर लेगा। मैं जो पॉटिंग मिक्स इस पौधे में अपने लिए यूज़ करता हूँ वो मैंने आपको रेशो बताया है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी लोकेशन के बारे में। मैंने आपको जैसे बताया कि ये एक इंडोर plant है। इंडोर अगर आप इसको रखेंगे तो बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। इसकी बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती अगर इंडोर्स आपने इसको ग्रो किया हुआ है। अगर आपने इसको बाहर ग्रो करना है, अगर आपके पास आप इसको इंडोर नहीं रखना चाहते, आप इसको बाहर अपने गार्डन में या बालकनी में रखना चाहते हैं, तो इसको ऐसी लोकेशन पे रखिए जहाँ पे शेड हो या सेमी शेड हो। अगर इसको ऐसी लोकेशन पे रखेंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप आ रही है तो इसकी जो कलर्स है, लीफ के जो कलर्स है वो थोड़े से फेड होना शुरू हो जाएंगे, लाइट ग्रीन हो जाएंगे, येलोइश होना शुरू हो जाएंगे। Plant जिंदा रहेगा, plant को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आप जैसे देख रहे हैं इसमें डार्क ग्रीन कलर है और बहुत अच्छा सा टेक्सचर बना हुआ है ये डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन का। अगर आप इसको धूप में रख देंगे तो बिल्कुल लाइट ग्रीन हो जाएगा, येलोइश पेल येलो कलर की जो है लीव्स इसकी हो जाएँगी। तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा या तो इस पौधे को इंडोर्स ग्रो करिए, इंडोर्स नहीं तो बाहर गार्डन में ऐसी जगह पे ग्रो करिए जहाँ पे सेमी शेड हो या कंप्लीटली शेड एरिया हो। अब बात करते हैं इसकी वाटरिंग के बारे में। Snake plant <clears throat> एक तरीके का सक्यूलेंट है, इसको बहुत ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप इसको ज़्यादा पानी देने लग जाएंगे, तकरीबन रोज़ पानी देंगे तो ये मर जाएगा, ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाता ओवर वाटरिंग के स्ट्रेस की वजह से। तो इसमें मैं आपको रेकमेंड करूंगा हफ्ते में एक बार पानी दीजिए अगर आप इसको इंडोर ग्रो कर रहे हैं, और हर चौथे या पांचवें दिन पानी दीजिए अगर आप इसको बाहर ग्रो कर रहे हैं। मैं पर्सनली इस पौधे को दस दिन से पानी नहीं दिया है, इंडोर ग्रो कर रहा हूँ मैं इस पौधे को, और दस दिन से पानी ना देने के बाद भी इसकी आप देख सकते हैं कि plant की रिक्वायरमेंट पानी की जो इतनी अभी पूरी, कोई इतनी ज़रूरत इसको पानी की अभी लग नहीं रही है। बहुत ही हार्डी plant है, ड्रॉट रेजिस्टेंट plant है और परफेक्ट है अगर आप लंबे टाइम के लिए अपने घर से दूर रहते हैं या घर से बाहर रहते हैं और आपको टाइम नहीं मिल पाता अपने पौधों का देखभाल करने के लिए, तो ये पौधा एक ऐसा पौधा है जो आप बेफिक्र होकर ग्रो कर सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत इस plant में नहीं है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स फर्टिलाइजेशन के बारे में। मैंने इस plant में सच बताऊं तो अभी तक कोई फर्टिलाइज़र इस्तेमाल नहीं किया है। मुझे तकरीबन एक साल हो गया है इस plant को ग्रो करते हुए और इसमें मैंने अभी तक कोई फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं किया है। सिर्फ पॉटिंग मिक्स बनाने टाइम जो चालीस परसेंट खाद मैंने यूज़ करी थी, जो मैंने आपको बताया था आप यूज़ करिए, वही फर्टिलाइज़र इसमें डला हुआ है और उसके अलावा कोई फर्टिलाइज़र इसमें मैंने नहीं डाला है। लेकिन फिर भी अगर आप कोई फर्टिलाइज़र इसमें यूज़ करना चाहते हैं, एक शेड्यूल फॉलो करना चाहते हैं, तो एक वेल बैलेंस्ड फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं। एनपीके डाल सकते हैं, उन्नीस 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 बराबर रेशो का या बीस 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 रेशो का भी एनपीके डाल सकते हैं। आपने कैसे यूज़ करना है, एक चम्मच एनपीके पाउडर एक लीटर पानी में अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब वो एक लीटर पानी फर्टिलाइजर का तैयार हो जाए उसमें से सौ से डेढ़ सौ एम एल हर बीस दिन में या पच्चीस दिन में एक बार इस डायरेक्टली सॉइल plant में डाल भी दीजिए और ऊपर लीव्स में भी स्प्रे कर दीजिए। और अगर आप केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ नहीं करना चाहते अपने plant में तो एक ऑर्गेनिक लिक्विड सीवीड एक्सट्रैक्ट आता है जो कंप्रेस्ड फॉर्म में आता है, उसका एक कॉन्सेंट्रेट होता है, वो एक एम एल कॉन्सेंट्रेट एक लीटर पानी में अच्छे से डाइल्यूट करना है और जब वो एक लीटर पानी तैयार हो जाए फर्टिलाइजर का तो आपने सौ से डेढ़ सौ एम एल हर पंद्रह से बीस दिन में डायरेक्टली सॉइल में भी देना है और ऊपर लीव्स में भी स्प्रे करना है। तो आपका plant हेल्दी रहेगा, फर्टिलाइजर्स की भी जो फर्टिलाइजेशन की रिक्वायरमेंट है वो भी पूरी रहेगी और बहुत ज़्यादा ओवर फर्टिलाइजेशन नहीं होगी। मैं पर्सनली इस पौधे में फर्टिलाइजर इस्तेमाल नहीं करता क्योंकि मुझे नीड नहीं लगती और ये काफ़ी आसानी से मल्टीप्लाई हो जाता है। आप देखेंगे नीचे से ही नई लीव्स आना शुरू हो जाती हैं। ये एक ही plant लाया था मैं, ये इतना सा, और ये बाद में जितने भी आप पौधे देख रहे हैं ये अपने आप नीचे से रूट से लीव्स डेवलप होती हैं और ये धीरे धीरे घना होना शुरू हो जाता है। आप अगर आसपास के अपने पड़ोस में भी देखेंगे तो अगर किसी के बड़े गमले में snake plant लगा होगा तो वो बहुत जल्दी बहुत घना हो जाता है क्योंकि ये बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होता है। और snake plant इसलिए इसका नाम है क्योंकि इसकी जो पत्तियां हैं वो देख सकते हैं आप, ऐसा लगेगा कि आपको कोई स्नेक खड़ा हुआ है, तो इसलिए इसके स्नेक की शेप की वजह से इसकी जो लीफ की शेप है इसकी इसका जो नाम है वो snake plant पड़ा है।
तो ये हो गई फर्टिलाइजर्स के बारे में बात फ्रेंड्स। अब इसकी डिजीजेस के बारे में बात कर लेते हैं। मोस्टली जितने भी स्नेक प्लांट्स होते हैं वो ओवर वाटरिंग की वजह से मरते हैं। अगर आप उनमें बहुत रेगुलरली पानी दे रहे हैं तो वो आपका plant ओवर स्ट्रेस में हो जाएगा और मर जाएगा। कई लोग क्या करते हैं कि हर पौधे में सेम डेली पानी देते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। हर पौधे की वाटरिंग रिक्वायरमेंट, फर्टिलाइजेशन रिक्वायरमेंट अलग होती है और अगर आप हर पौधे को एक तरीके से ही पानी देंगे तो ओवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग का स्ट्रेस रह सकता है, जिसकी वजह से पौधा आपका मर सकता है। रूट रॉट हो जाएगा अगर आप ओवर वाटरिंग करेंगे इस प्लांट में, और जिसकी वजह से आपका प्लांट इवेंचुअली मर सकता है। तो इसमें एक वाटरिंग शेड्यूल बनाइए। जैसे मैंने आपको बोला, अगर आप इंडोर्स ग्रो कर रहे हैं तो 10 दिन में एक बार पानी दीजिए, और अगर आप बाहर ग्रो कर रहे हैं तो 4 से 5 दिन में एक बार पानी इसके लिए बहुत है। बाहर ग्रो कर रहे हैं तो 4 से 5 दिन भी ज़्यादा ही है। अगर आप इसको और थोड़े लंबे इंटरवल के बीच में पानी देंगे तो ठीक रहेगा, आपका प्लांट मरेगा नहीं। फिर भी अगर आप एक पेस्टिसाइड या ऑर्गेनिक पेस्ट रेपेलेंट इसमें यूज़ करना चाहते हैं तो एक नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट आता है। नीम ऑयल कॉन्सेंट्रेट भी कंप्रेस्ड कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में आता है। वो एक एम एल कॉन्सेंट्रेट एक लीटर पानी में अच्छे से आपने डाइल्यूट करना है, और क्योंकि ये ऑयल के फॉर्म में आता है तो इतनी जल्दी से डाइल्यूशन नहीं होती, और इसलिए आप इसमें थोड़ा सा लिक्विड सोप भी मिला सकते हैं, जिसकी वजह से ये ये सॉल्यूशन थोड़ा और पावरफुल हो जाता है और काफ़ी अच्छे जो रिजल्ट्स हैं वो आपके प्लांट में आपको मिल सकते हैं। तो ये भी आप यूज़ कर लीजिए। और वो एक एम एल कॉन्सेंट्रेट एक लीटर पानी में अच्छे से आपने डाइल्यूट करना है, लिक्विड सोप मिला लेना है, और जब वो अच्छे से तैयार हो जाए एक लीटर जो ऑर्गेनिक पेस्ट रेपेलेंट है वो 100 से 150 एम एल हर 15 से 20 दिन में आपने लीव्स पे स्प्रे भी करना है और डायरेक्टली आप सॉइल में भी दे सकते हैं। तो ये बेसिक एक केयर रेजीम है, एक केयर रूटीन है जो आप अपने स्नेक के प्लांट में अगर फॉलो करेंगे तो आपका प्लांट बहुत ही हेल्दी तरीके से ग्रो करेगा। मेरा प्लांट काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है, काफ़ी टाइम हो गया मुझे इसको ग्रो करे हुए, और ये सारी tips जो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ यही मैं सेम tips इस प्लांट में फॉलो करता हूँ, और अभी तक टचवुड मुझे कोई भी प्रॉब्लम इस प्लांट में नहीं आई है। तो ये tips आप भी फॉलो करिए, आपके कैसे रिजल्ट्स हैं, आपका कैसे एक्सपीरियंस है, अगर कुछ अलग एक्सपीरियंस है तो प्लीज़ comment करके बताइए ताकि आप बाकी लोग भी आपके एक्सपीरियंस से कुछ सीख सकें। और अगर इस वीडियो में आपको लगता है कि मैंने कुछ मिस किया है तो वो भी मुझे comment करके बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा या हम डिस्कस कर सकते हैं और देख सकते हैं कि उसको अगली वीडियो में कैसे कवर करें। तो ये थी वीडियो हमारी Snake plant की केयर के बारे में। इस tips को फॉलो करिए और चैनल के साथ बने रहिए दोस्तों। Thank you friends, good bye.